हेलो मेरे epik developers, इस video में हम सीखेंगे parseInt function के बारे में। parseInt function जो है, जैसे कि मैथ डॉट फ्लोर था, फिर हैज़ ऑन प्रॉपर्टी था, ये सभी फंक्शंस थे। तो अभी, अभी हम जो जिस फंक्शन के बारे में सीखेंगे उसका नाम है parseInt, ठीक है। The parseInt function parses a string and returns an integer. Here is an example. तो <clears throat> ये जो पार्स इंटीजर है इसका काम क्या होता है, इससे जब भी हम कोई स्ट्रिंग पास करते हैं ये उसको क्या बोलते हैं, एक इंटीजर में कन्वर्ट कर देता है। सो, जैसे कि अगर मैं इसको आ, मैं कॉपी कन, ठीक है, वेट, कंट्रोल वी करूं और मैं अगर कॉन्सोल डॉट लॉग कर दूं ए, ठीक है, सो, ये क्या रिटर्न करेगा, 7। इसने ये जो स्ट्रिंग था, क्योंकि आपको याद है कि हमेशा जो स्ट्रिंग होता है वो कोटेशन मार्क के फॉर्म में होता है, तो ये जो स्ट्रिंग है उसको ये क्या करेगा, स्ट्रिंग को नंबर की फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, ठीक है। So the above function converts the string 007 to the integer 7। इसने इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया। If the first character is the string can not be converted into a number, जैसे कि फर्स्ट कैरेक्टर है जो कि नहीं कन्वर्ट कर सकता है स्ट्रिंग को नंबर में। लेट सपोज यहाँ पे अगर मैं कर दूं कैट, तो ये नैन रिपोर्ट नैन कर देगा। If the first character in string can be converted into a number, अगर जो फर्स्ट कैरेक्टर है उसको कन्वर्ट नहीं किया जा सकता नंबर्स में, तो वो क्या करता है, नैन कर देता है। So use parse int in the converter to integer function. इस, इसका पार्स इंटीजर फंक्शन का इस्तेमाल करो कन्वर्ट टू इंटीजर फंक्शन में, ताकि जो भी नंबर हम पास करें वो उसको कन्वर्ट कर दे किसमें, एक इंटीजर में, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कर देंगे return parse I N T, okay I N T, और यहाँ पे क्या कर देंगे स्ट्रिंग, जो भी स्ट्रिंग की वैल्यू होगी, ठीक है। सो, अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा, कंसोल डॉट लॉग ये वाला, ठीक है, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, ठीक है। सो अब क्या कर रहा है ये, ओके ये वाला बाहर जाएगा, या सो 56 कर दिया इसने, ये जो टेक्स्ट है इसको 56 कर दिया। अगर मैं इसको 65 कर दूँ तो, अ, 58 कर देते, चलो 58 किया तो 58 हो गया। अगर मैं यही कर दूँ सी फाइव सिक्स, ठीक है, सी सिक्स सेवन, तो इसने क्या किया, इसको भी नहीं किया, क्योंकि अगर फर्स्ट कैरेक्टर ही नहीं कन्वर्ट कर पाएगा तो नहीं करेगा। तो हमारा टेस्ट तो पास हो जाना चाहिए, टेस्ट पास हो चुका है। अब नेक्स्ट चीज देखते हैं। सो, ये क्या है, use the parse int function with the radix. अब parseInt function को हम Radix के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। Radix क्या होता है, the parse int function parses a string, जिसमें क्या बोलते हैं, parseInt function में हम एक स्ट्रिंग को पार्स करते हैं। पार्स मतलब एक तरह से बोल दो उसके सामने उसको, उसमें जो भी आर्ग्यूमेंट होता है वो पास करते हैं, एंड रिटर्न्स एन इंटीजर, ठीक है। जब हम स्ट्रिंग पास करते हैं तो वो एक इंटीजर कर देता है। It takes a second argument for the radix. Radix के लिए वो एक दूसरा आर्ग्यूमेंट लेता है, जैसे कि स्ट्रिंग पहले डाल दिया, फिर कॉमा और उसको Radix यहाँ पे ये आर्ग्यूमेंट हो गया।
Which specifies the base of the number in the string, जो कि स्पेसिफाई करता है क्या, नंबर का base. The radix can be an integer between 2 to 36। जो Radix होगा वो एक इंटीजर हो सकता है 2 से लेकर 36 के बीच में। The function call looks like, जो फंक्शन को जब हम कॉल करते हैं वो कैसे दिखता है, parseInt दिखता है, स्ट्रिंग आ गया, फिर Radix आ गया, ठीक है। अब जैसे कि हेयर इज एग्जाम्पल, यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिए कंट्रोल सी। अब <coughs> इसको मैं कंसोल लॉग नहीं करूँगा, यहाँ पे ये वैल्यू इन्होंने खुद ही दी है वैसे। सो, जैसे ही इन्होंने फंक्शन किया 11, सो, 11 के बाद क्या आ गया, यहाँ पे, यहाँ पे दे दिया Radix, क्या दे दिया 2। तो Radix क्या करेगा, तो Radix variable says that 11 is in the binary system. ये जो Radix है ये बता रहा है कि ये जो 11 है ना ये बाइनरी सिस्टम है। बाइनरी सिस्टम मतलब कि आपको याद है कि जैसे 0 फिर 1 फिर 10 फिर, अ, 11 फिर इसके बाद आता है फिर 100 फिर 1 0, अ, 1 0 1 फिर 1 1 0। सो अब अगर मैं इसको नंबर के फॉर्मेट में लिखूँ ये कैसे होगा, ये जगह 0 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। सो अगर ये जो ये थे ये ऊपर वाले थे बाइनरी और इसको मैंने कन्वर्ट कर दिया तो ये कैसे हो गए, इस हिसाब से हो गए। सो वन सेवन वाला वैसे ये वाला आएगा मेरे ख्याल से, या 1 2 3 4 5 6 7, या सेवन, अ, ट्रिपल वन आ गया। सो हमें क्या इस फंक्शन में करना क्या है कि ये जो भी बाइनरी पास किया जाए इसको हमने, अ, <coughs> इंटीजर में कन्वर्ट करना है। तो हम सिंपल सा कुछ नहीं करना है इसमें, मेहनत वाला काम वैसे सिंपल कर देना है रिटर्न। अब क्या करना है, function P A R S C parse int, parse int, uh, pass किया और यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यू, जो भी स्ट्रिंग वैल्यू उसको कर दिया, कॉमा Radix क्या दे दिया 2। 2 किस लिए दिया, 2 डिटरमाइन करता है कि बाइनरी है या नहीं, ठीक है। तो इसी हिसाब से होते हैं हेक्सा डेसिमल होते हैं, ऑक्टा होते हैं और भी बहुत सारे होते हैं। <coughs> सो अभी मेरे को सबके नाम नहीं याद है, लेकिन, अ, यहाँ पे हमें बाइनरी की बात की है तो हम देख लेते हैं कि ये क्या हमें करेगा। Show answer console dot log, ठीक है। सो कंसोल डॉट लॉग करेंगे तो ये हमें ये जो 100 इसकी वैल्यू क्या है 19, ठीक है। सो इसने इसका आंसर दे दिया है, चेक कर लेते हैं, टेस्ट पास हो चुका है, ठीक है। तो parseInt के बारे में यही था। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय। और कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नहीं किया है तो बाय, लास्ट टाइम बाय।